नमस्कार, हम सूचना दे दें सेकेंड इंटर स्तरीय परीक्षा के संबंध में किसको डॉक्यूमेंट्स लोड करना है, किसको नहीं करना है। जिसको कुछ त्रुटि है उसको तो फिर लोड करना ही है, और जिनको त्रुटि नहीं है उसको क्या करना है, यहाँ पर देख लीजिए। सेवन नंबर लिखा है, यदि किसी अभ्यर्थी को किसी प्रकार सुधार करने की आवश्यकता नहीं हो तो सेल्फ पर क्लिक करेंगे, सेल्फ पर जिससे कि वो अगले चरण self step two education detail में प्रवेश करेंगे, उनको भी क्लिक करना है। आप तो लोड किए होंगे, पहले किए होंगे ना जी सभी आदमी, तो सेवन नंबर पर आपको पढ़ लीजिए और उनको भी क्लिक करना है। आप लोड किए उसको आ क्लिक करके तब second, second step education detail पर प्रवेश करें, यानी सभी को। या सेवन नंबर पर आप देख लीजिएगा सभी आदमी, क्योंकि कल फ़ोन किए थे, दरभंगा से भी लड़के फ़ोन किए थे, अन्य जगह से फ़ोन किए थे कि सेकेंड इंटर स्तरीय परीक्षा को एडिट का जो ऑप्शन दिया गया है, क्या जिसकी त्रुटि नहीं है वो भी कर सक करेंगे? तो हाँ करेंगे। क्या करेंगे? यदि किसी अभ्यर्थी को किसी सुधार करने की आवश्यकता नहीं हो तो self declaration check box at the bottom page पर क्या करें, टिक कर देना है, सुधार करने की आवश्यकता नहीं हो तो। और सेव एंड नेक्स्ट बॉटम पर क्लिक कर देंगे, बात खत्म। आप समझ गए होंगे। रह गए सेकेंड इंटर स्तरीय परीक्षा के विषय में आपको सूचना दे दे, अभी तक सेंटर नहीं भेजा है। हम बार बार वीडियो बनाते हैं तो कहते हैं कि जब तक सेंटर नहीं भेजेगा परीक्षा का डिक्लेरेशन नहीं होगा। बहुत लड़के टीचर भी हैं, वीडियो बनाए थे तो कहते थे कि एक आदमी बोलते हैं कि चार मार्च की परीक्षा होगा अट्ठाईस फरवरी, उस बच्चे को समझा दे, वो टीचर बच्चे को समझा दे, बच्चे ध्यान देना, अगर नॉलेज आपके पास थोड़ा सा हो तो, और नॉलेज नहीं हो तो जय श्री राम। आपको जिस दिन वैकेंसी निकलती है वो दिन हर एक मीटिंग हो जाती है, परीक्षा कब लेंगे, रिजल्ट कब पब्लिश करेंगे, एक टेंटेटिव अपना चेयरमैन फिक्स कर लेते हैं। तो जिस समय विज्ञप्ति निकली थी और दिन विज्ञप्ति निकले से पहले टोटल पर विचार हो जाता है, और वो दिन हो गया था कि अट्ठाईस फरवरी से परीक्षा, चार मार्च, अट्ठाईस फरवरी या चार मार्च, इसलिए मैं बार बार बोलता था कि अट्ठाईस फरवरी चार फरवरी, बात की जानकारी हो गई थी। जो टीचर कमेंट्स किए थे उस बच्चे को कहते हैं। दूसरी बात यह जान लीजिए, आपकी अभी तक सेंटर के लिए नहीं भेजा गया है। सेंटर के लिए भेजा जाएगा तो हम कह देंगे कि परीक्षा होगी इलेक्शन से पहले या नहीं होगी। सेंटर जो ही भेजा जाएगा जस्ट हम वीडियो बना देंगे, लेकिन सेंटर अभी तक नहीं भेजा गया है। आपको हम बता दिए सेकेंड इंटर स्तरीय के विषय में किसको किसको एडिट करना है किसको ना। पारा सेवन को अच्छा से से पढ़ लीजिएगा।
फिर कोई नई सूचना आती है सेकेंड इंटर स्तरीय के विषय में तो निश्चित रूप से कहेंगे जय हिंद, जय भारत।